हलो दोस्तों वेलकम टो माई इटूप चनल और आज हम आपके लिए लेकर आई हैं मैत की प्रेटिस के लिए 20 कोशन जिन मैंसे आप कितने सही कर पाते हूँ चेक करके अपनी तयारी को देखें और कमेंट में कमेंट करके बताना कि आपने 20 मैंसे कितने कोशन सही अटेंट किय हैं तो अब देखते हैं पहला कोशन क्या है दोस्तों पहला कोशन आपका रेशियो का कोशन है यह कोशन तो अब सभी लोगों का सही होना चाहिए तो अब देखते हैं इसमें दे रखा क्या है वो देखते हैं इसमें दे रखा ए अनपात बी कितना दे रखा तीन पात चार B, Unpassed, C, कितना दे रखा, 6, Unpassed, 5 तो दोस्तों मान किसका निकलवाए, C, Unpassed, E का, ठीक है तो C, Unpassed, E, कितना होगा वो देखना है तो चार ओप्सन दे रखें, सही ओप्सन पे ठीक लगाना है तो अब देखते है, A, Unpassed, B, कितना दे रखा है कितना 6 अनपाथ 5 अब 4 के आंगे 4 6 के इधर 6 तो अब इसको दो आप समय मोल्टिप्ली कर लेंगे इनको मोल्टिप्ली कर लेंगे तो 6 कितना होगा दोस्तो 18 ऑफा Allah कि जह're priced कि तो स्थी चोउई दोस्तों 24 फां चोउघ्छ कितना वैए बीस टिकर अब इसमें हमको निकालना क्या कि दोस्तों C अनपात A निकलना है तो C की बेलू हमारे कितनी निकली है 20 अनपात A की बेलू दोस्तो कितनी निकली है 18 तो 20 अनपात 18 ओप्षन नहीं है तो हम इसको 2 से काट लेंगे तो कितना आजागा दोस्तो 2 से काटेंगे तो 10 अनपात 9 तो 10 अनपात 9 इस question का दोस्तो right answer हो जाएगा तो इस question का option number E right है जिन लोगा का option number E आएगा वो right answer है चलो अब देखते हैं अगला question क्या है अगला question क्या है वो देखते है अगला question है दोस्तो अगला question दे रखा है दो मिस्र धातूओं E थता B में जस्ता थता 10 का अनपात किरम्स है पांच अनपात 2 थता 3 अनपात 4 है इन मिस्र धातूओं में से A का 7 किलोग्राम दोस्तो इसमें क्या दे रखा है वो देखना है तो A का क्या दे रखा है A पांच अनपात 2 दे रखा है और B का अनपात कितना दे रखा है तीन अनपात 4 दे रखा है इन मिस्र धातूओं में A का 7 किलोग्राम अब दोनों की बेलू कितनी दे रखा है 7 दे र तो देखते हैं अब इस कुश्चन को दोशतो अब इस कुस्चन में किया दोस्थ तौड़ा नेक्स अब यहां से दिखने है अब देखते हैं यहां पे तु कितना यह कमान के तरकाद मारा फाइव नपाध तो पांच अनपात दो और बी का कितना दे रखा है तुमारा तीन अनपात चार तो दोस्तो मिस्र धातुवा में एक का अनपात यहां पे कितना दे रखा है कुशन के अकोडिंग साथ दे रखा है तो पांच और दो पांच और दो कितना हुआ दोस्तो पांच अनपाथ दो कितना हुआ इनको मिलाके साथ तो साथ की बेलू कितनी दे रखी है साथ तो एक की बेलू कितनी होगी दोस्तो एक होगी अब एक का गुड़ां कहां पे कर देंगा पांच में तो यहां पर कितना आजाएगा दोस्तों हमारा अनपात कितना आएगा पांच अनपात दो आजाएगा ठीक है पांच अनपात दो इसी फिरकार हम बी के मानों को देखेंगे तो बी का मान कितना है चार और तीन साथ साथ की बेलो दोस्तों कितनी दिरक्टी है एक केस तो एक की बेलो कितनी निकलाएगी तीन निकलाएगी ठीक है अब तीन का मल्टिप्लाई तीन में करेंगे तो तीन तरका नो तीन का मल्टिप्लाई चार में करेंगे तो दोस्तों कितना होए बारा ठीक है अब हम इनको क्या क अगला कुस्प्स्ण क्या है दोस्तू अगला कुस्प्स्ण क्या है दोस्तू बो देखते हैं अगला कुस्षन है आपका चावल की कीमत में 20% की कमी हो जाने पर एक ग्रहक 800 रुपई में 12.5 किलोग्राम चावल ज्यादा खरीद लेता है तद नुसा चावल की मूल कीमत प्रती किलोग्राम कितनी है ठीक है दोस्तो तो अब इसमें क्या करना है 20% दे रखा यहां पर दोस्तो तो 20% में क्या है दे रखो 20% की fraction value कितनी होती है वो देखते है fraction value कैसे निकलते है दोस्तो 20 बट्टे 100 तो 0,002 से 10,5 बर कटा तो fraction value कितनी होती है एक बट्टे 5 होती है ठीक है दोस्तो तो यहां पर क्या होगा हमारा 5 से कितना हो रहा है दोस्तों कमी हो रही है तो 5 से कितना हो रहा है चार हो रहा है यह दोस्तों क्या है हमारी पिरायस है अगर हम इसको reverse कर देंगे उल्टा कर देंगे 4 से 5 कर देंगे तो हमारा यह क्या हो जाएगा quantity हो जाएगे ठीके दोस्तो तो यहाँ पर क्या हो रहा है चार से 5 हो रहा है कितने का difference है एक का हमारे according और question के according कितने का है 12.5 का तो एक का मान कितना दे रखा दोस्तो 12.5 हमको निकालना क्या है वो देखते हैं तद अनुसार चावल की मूल कीमत तो दोस्तो मूल कीमत क्या करना हमको निकालनी है मूल कीमत पहले वाली कीमत निकालनी है अगर बरतमान कीमत की बात करता ना तो हम 5 का मल्टिपले करते तो मूल कीमत निकानी तो हम किसका करेंगे चार ख़प मल्टिपले करेंगे तो चार पाइँ 20 0 हासिल 2 12.49 उनेंचास 50 ठीके दोस्तों तो यहाँ पे एक अंगाद पॉंट है तो एक अंगाद पॉंट लगा देंगे तो हमारा कितना गए 50 पास आगया अगरा रुपई कितने दिखें तुँडियां 800 तो 800 बट्टे कितना हो जाघा तुम्हारा 50 हो जाएगा तो 800 बट्टे पाचास 0-0-0 कारड़ू सूले पाइँ है ग्लाफाइब उसकुस्षन का आंसर हो जागा दूस्तों ूला ठीक है तो इस-कुस्षन का आंसर होगा option number B जिस किसी का भी 16 आंसर आया है वह answer right है अब देखते हैं अगला question क्या है दोस्तों वो देखते हैं तो अगले question के लिए देखते हैं क्या है अगला question है दोस्तों यदि एक संख्या में एक संख्या में 25% की ब्रद्धी करती चाहे और उससे प्राप्त संख्या में 25% की कमी करती चाहे तो उनकी अंतिम प्रत्सत ब्रद्धी या कमी क्या होगी तो इसमें दोस्तों क्या कर रखा है वो देखते हैं 25% की fraction value कितनी होती है दोस्तों अभी 20% की fraction value भालू बताई थी वो कैसे बताई थी दोस्तों उसी प्रकार हम 25% की व्या Champs Wam 25 या ओक आँ सो करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों 25 या सो तो निंदेर ك symmetry कितनी और गी дивृ स्कंत आगए दोस्तों 4 या दो 40š हो गया इसी प्रकार यहां पर क्या हो रहा है तुमारा दोस्तों चार से कितना हो रहा कमी हो रही है तो तीन हो जाएगा यहां पर कितना हो गया शोले हो गया पांचती 15 होगे यहाँ पर गुणा करेंगे इदर तो अब 16 से यहाँ पर क्या हो रहा दोस्तो 16 से 15 एक कम हो रहा है क्या हो रहा है एक कम हो रहा है कितने पूरा है 16 पर हो रहा है ठीक है दोस्तो तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तो एक कम हो रहा है ठीक है अब देखते हैं यहां पर गुणा करेंगे कितने का दोस्तू तो का अब काट काटते हैं तो यहां पर होगा 4 चाख 16 तो 25 हो का 100 अब कितना आया दोस्तू 25 वट्टे 4 तो 25 वट्टे 4 कितना हो जागा 6 साई 6 साई 1 वट्टे 4 परसेंटेज कमी ठीक हो जागा 6 साई 1 वट्टे 4 परसेंटेज कमी तो इस कुष्ण का आंसर क्या हो जागा option number 2 ठीक है दोस्तों अब चलते हैं अगले कुस्टन की तरफ अगला कुस्टन क्या है वो देखते हैं अगला कुस्टन क्या है दोस्तों अगला कुस्टन है अगला कुशन है दो की पावर दो सो पचास कॉमा तीन की पावर एक सो पचास कॉमा पाच की पावर सो ताता चार की पावर दो सो संख्यां हमें सबसे छोटी संख्या कौन सी है ठीके दोस्तो तो हम इस कुश्चन को सबसे छोटी संख्या निकालनी है तो सबसे छोटी संख्या कैसे निकालेंगे वो देखते हैं तो दोस्तो हम इनकी पावरों को समान करने की कोशिस करते हैं अब देखो दोस्तों यहां पे कितना है दो की पावर दोसो पचास है तो दोसो पचास को मैं ऐसे लिख सकता हूँ दो की पावर दो की पावर पांच की पावर कितनी हो जागी दोस्तों पचास हो जागी क्योंकि मैं अगर पचास का गुणा पांच में करूं तो कितना हो ठीक है क्या हो जाएगा गुड़ा हो जाएगा अब इसी प्रकार हम देखते हैं तीन की पावर एकसो पचास अब तीन की पावर एकसोपचास को दोस्तो कैसे लिख सकते हैं तो तीन की पावर तीन 15 हम दोस्तो पचास ही क्यों लगरे क्यों कि समान करने की कोसिश ह्यां 50 यहां पे 2 नव में समयन हो गया है तो अब इसको देखते हैं दोस्तो 5 का 5 पावर 2 2020 क्योंकि 50 का गुणा परहेंगे दोस्तो सो हो जाएगा ठीक है तो अब देखते हैं यहां पर अगला क्या है तुमारा अगला है तुमारा चार की पावर 200 अब चार की पावर 200 को कैसे लिखेंगे वो देखते हैं तो चार की पावर चार पचास तो पांच चोक बीस अब हो गया अब इसमें हमारी क्या हुगा दोस्तों इसमें क्या हुगा कि हमारे जिए पावर सब समान हो चुकी है सब में power क्या होगी? दोस्तों 50, 50, 50 तो अब सबसे छोट सबसे हम को कहाँ देग-षोटी संक्य शंक्य देखste Out दोस्तों 2 की power 5 क्या होता है? तुमारा दोस्तों 2 गुड़ा, 2 2 2 दूनी, 4 दूनी, 8 दूनी, 16 दूनी 32 होता है ठीक है? अब 3 की power 3 कितना होता है 27 अब 5 की power 2 कितना होता दोस्तो 25 होता है ठीक है तो अब यही हमारा answer हो जाएगा 5 की power 2 क्या है तुमारा 25 है यही सबसे छोटी संक्या है तो यह संक्या थी कौन सी वाली वो देखना है ठीक है तो ये संक्या कौन सी थी तुमारी दोस्तो 5 की पावर 100 कौन सी थी 5 की पावर 100 तो इस कुस्षन का आंसर दोस्तो क्या हो जाएगा 5 की पावर 100 ओप्सन नंबर भी इस कुस्षन का राइट आंसर है ठीक है अब देखते हैं अगला कुस्षन अगला कुस्षन क्या है दोस्तों वो देखते हैं अगला कुस्षन है दोस्तों निमने संख्याओं में निमने संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है तो अब सबसे बड़ी संख्या हमको निकालनी है इसमें अब यहां कहादे रखा दोस्तों 0.16 अब यहां पर क्याद रखा दोस्तो रूड पॉइंट वन शिक्स ठीक है अब यहां से दोस्तो हम पॉइंट अठाएंगे तो दो जीरो नीचे बढ़ाएंगे ठीक है तो अब यहां से हम इसका रूड निकाल सकते हैं इसका 16 का इसका रूड कितना होता दोस्तो 4 होता है 100 का इसका रूड कितना होता दोस्तो 10 होता है तो अब इसको हम पॉइंटों के रूप में लिख सकते हैं 0.4 ठीके दोस्तो अब हमारे बेलू के आगे है तुमारी पहली है तुमारी 0.16 दूसरी होगी तुमारी 0.4 ठीक है तीसरी है तुमारी 0.16 0.16 अगर इसका स्कुर करेंगे तो 4 अंकवा 0 आ जाएगा ठीक है तो बोज और छोटी संक्या हो जाएगी और यहाँ पर कितना तुमारा 0.04 तो यह भी चोटी संक्या है तो अब इसमें सबसे बड़ी संक्या कौन सी है जो बड़ी संक्या कौन सी है इसमें जो सबसे बड़ी संक्या है तुमारी 0.16 ठीक है दोस्तों तो इसका आंसर होग gates आप्सन नंबर वह अत्व देखते अगला कुषन औला कुष्षन क्या कहता है वो देखते हैं अगला कुष्षण यह दे रखा ए दोस्तों तो ठीक है अफान अप्याइं इस फिलस बना पॉन 30 पिलस बन अपॉन 42 पिलस बन अपॉन चापपन पिलस बन अपॉन 72 पिलस बन अपॉन 90 कामान कितना होगा ठीक है दोस्तो तो इस प्रकार के कुछनों को करने के लिए आपको कुछनी करना है थोड़ा सा इसी में देखना है अब देखते हैं अब इसमें क्या दे रखा है तो अब इसमें दोस्तो एक बन अपॉन 20 बन अपॉन 20 को हम दोस्तो ऐसे लेख सकते हैं चार गुणा 5 पिलस बन अपॉन 5 गुणा 6 पिलस बन अपॉन 6 गुणा 7 पिलस बन अपॉन 7 गुणा 8 पिलस बन अपॉन 8 गुणा 9 और पिलस बन अपॉन 9 गुणा 10 इस प्रकार हम इसको लिख सकते हैं और अब हम इसको solution कर सकते हैं तो 1 upon 4 minus 1 upon 5 plus 1 upon 5 minus 1 upon 6 इस प्रकार लिखेंगे तो हमारा ये संक्या सब कटती जाएंगे dot dot यहाँ पर कितना जग 1 upon 9 minus 1 upon 10 तो ये सब संक्या कट जाएंगे बचेगा क्या दोस्तों यहाँ पर यहाँ पे सिर्फ बचेगा आपका क्या बचेगा 1 upon 4 minus 1 upon 10 यह बचेगा तो इसका LCM कितना हो जाएगा 10 और 4 का 10 और 4 का LCM हो जाएगा दोस्तो 20 तो अब 20 में डिवाड करेंगे 4 का तो यहाँ पे कितना आ जाएगा तुमारा 5 और minus 10 में 10 का डिवाड करेंगे 20 में तो कितना आ जाएगा दोस्तों 2 आ जाएगा तो यहाँ पे क्या बच्चता है दोस्तों 3 बच्टे 20 बच्चा कितना बच्चा 3 बच्टे 20 तो इस question का answer हो जाएगा दोस्तों 3 बच्टे 20 Option number C इस question का right answer हो जाएगा अब देखते हैं अगला कुस्टन अगला कुस्टन क्या कहता है दोस्तों वो देखते है अगला कुस्टन है दोस्तों आपका अगला कुस्टन क्या कह रहा है अगला कुस्टन में जब N को क्या बोला दोस्तों इसमें जब जब N को 6 से विवाजित किया जाता है ठीक है दोस्तों किस को N को N को 6 से विवाजित किया जाता है N को 6 से विवाजित किया जाता है ठीक है दोस्तों किस से 6 से विवाजित किया जाता है N को 6 से विवाजित किया जाता है तो CES पल 4 आता है क्या आता दोस्तों सी सफल चार आता ये रिमांडर कितना आता दोस्तो चार आता है तो हमको पता करना चाहिए कि एन की जगा पर कितना मान होना चाहिए ठीक है तो अब क्या है एन को छह से विभाइद किया जाता है तो रिमांडर कितना आता है दोस्तो Remender आता है चार अगर हम N की जगे पे N की जगे पे दोस्तों क्या रखते हैं हम 10 रखते हैं N की जगे पे कितने रखके देखें 10 रखके देखें तो हम कितने बार दें एक बार 6, एकन 6 तो यहाँ पे 10 में से 6 गया तो कितना बचा, चार बचा के नहीं बचा, चार बच रहा है, तो अब देखते हैं, इसमें, अब इसमें क्या किया है, टू एन को, तो एन की जिगए भे हमने क्या रखा था, दस रखा था, तो अब यहां पे क्या है, यह दुगना किया है, तो दू का गुणा कर देंगे, दस में तो कितना है दोस्तो 20 हो जाएगा अब 20 को क्या करना 6 से डिवाड करना है तो 6 से डिवाड करना तो रिमांडर कितना है वो दीखना है तो 618 रिमांडर कितना वचा दोस्तो 2 तो इस कुस्षन का आंसर क्या हो जाएगा तो आप्सन नम्मर ए इस कुस्षन का राइट अंसर है चलो चलते है अगले कुस्षन की तरफ अगला कुस्षन क्या है दोस्तो वो देखते हैं अगला कुस्षन है दोस्तो अगला कुस्षन है तीन व्यक्ति तीन व्यक्ति एक कार्ण को तीन व्यक्ति एक कार्ण को छे दिन में पूरा कर सकते हैं उनके कार्ण सुरू करने के तीन दिन बाद तीन अन्य व्यक्ति उसमें सामिल हो जाते हैं तद अनुसार वे सब सेस कार्ण कितने दिन में पूरा कर लेंगे अब इसमें क्या करेंगे देखो तीन व्यक्ति एक कार देखो तो दोस्तो तीन व्यक्ति एक कार को कितने दिन में कर रहे हैं छे दिन में तो हम पहले टोटल बर्गडन निकाल लेंगे टोटल बर्गडन हमारा कितना हो जागा दोस्तो तो टोटल बर्गडन हो जागा हमारा त तो अब क्या बोला सवाल में उनके कार शुरू करने के तीन दिन बाद अब दोस्तों तीन दिन तक तो तीन लोगों ने कार किया हुआ तो तीन दिन तक तीन लोगों ने कार कितना कर दिया तीन गुणा तीन नौ कार कर दिया तोटल कार हमारा कितना था अठारे तो अठारे मैंसे नौ गया तो कितना बचा नौ अब सेस कार कितना बचा दोस्तों नौ सेस कार बचा है अब इस कार को कौन करेगा तद अनुसार बे त्योंगे दूस्तू 6 हो गए अब 6 का डिवाइड कर दें वही मारा आंसर है तो 6 एकंद 6 कितना बचा दूस्तू तीन बचा नहीं जारा पॉंड लगा लो चिपाईं तो 1.5 इस कुस्षन का राइट आंसर है ठीके दोस्तू इसमें ऑफ्षन जी दे रखें वो गलत है इस कुस्षन का राइट आंसर 1.4 होगा ठीके दोस्तू 1.5 होगा सॉरी अब देखते हैं अगला कुस्षन क्या कहता दोस्तो वो देखते हैं अगला कुस्षन है दोस्तो आपका अगला कुस्षन है दोस्तो 180 मीटर 180 मीटर तथा 120 मीटर लंबी रेल गाड़िया समानतर पट्रियों पर एक दूसरे की दिशाओं में दोस्तो इसमें क्या हुआ है एक दूसरे की ओर आ रही है एक दूस से 65 किलो मीटर पर हावर्स थता 55 किलो मीटर पर हावर्स की गती से चल रही है तदर अनुसार भी एक दूसरे को मिलेंगी तो कितने सेकंड बाद एक दूसरे को पूरी तरह पार कर लेंगी दोस्तो इसमें क्या निकलवाए समय निकलवाए बो भी किसमें सेकंड में तो चाल पराबर दोस्तों होता क्या है दूरी बट्टे समय चाल पराबर क्या होता है दूरी बट्टे समय अब देखते हैं अब इसमें दे रखा क्या है वो देखते हैं तो दोस्तों दूरी कितनी दे रखी है एक गाड़ी की दे रखी तुमारी 180 तो इन दूरीयों को दोनों बट्टे दूरी बट्टे चाल बरावर क्या होता है समय होता है ठीक है और हमको समय निकालना किसमें सेकंड में निकालना है अब इसमें दूरी किसमें दे रखिये मीटर में दे रखिये और चाल किसमें दे रखिये दोस्तों चाल दे रखिये किलोमीटर पर हावर समय तो हमको इसको change करना हुगा किसमे meter पर meter पर second में तो अब इसको change करने के लिए क्या करेंगे 5, 18 गुणा कर देंगे चाल में अब चाल क्या के दे रखी हैं तुमारी 65 और 55 तो दोस्तो 65 और 55 चाल दे रखी हैं 5, 5, 10, 0, 1, 6, 5, 11, 12 तो चाल कितनी होगी तो टोटल तुमारी जोड़ी क्यों है ये जोड़ी इसलिए हैं दोस्तों क्योंकि एक दूसरे की दिसाओं में आ रही हैं ठीक है ये समान दिसाओं में नहीं जा रही है अगर समान दिसाओं में जाती हैं तो गठाते हैं एक दूसरे की और आती हैं तो इसको क्या करते हैं जोडते हैं तो 120 अब यह 120 है हमको किसमे चेंज करना है मीटर पर सेकंड में तो 5 बट्टे 18 18 कहां पहुचा देंगे उपर ठीक है दोस्तों अब 0 से 1 0 कार दो 5 6 के 30 6 2 नी 12 2 निम 18 ठीक है दोस्तों तो इस कुस्षन का आंसर क्या निकला आया 9 सेकंड ठीक है इस कुस्षन का आंसर क्या हुए दोस्तों 9 सेकंड अब देखते हैं अगला कुस्षन अगला कुस्षन क्या कहता है वो देखते हैं अगला कुस्षन है दोस्तों अगला कुस्षन है fraction value हमने आपको बताई थी कितनी होती है एक बटे पांच तो पांच से कितना हो जागा दोस्तो चार और दस परसेंट की fraction value कितनी होती दोस्तो एक बटे दस तो दस से कितना हो जाएगा नो पांच परसेंट की fraction value दोस्तो कितनी होती है पांच परसेंट की fraction value कितनी होती है आपके एक बटे 20 तो 20 से कितना हो जाएगा 19 अब बात करते हैं इनको multiply करते हैं तो 20,500 यहाँ पे कितना हो जाएगा दोस्तों 1000 और यहाँ पे कितना होगा वो देखते हैं तो पहले करेंगे हम 19,4 का 76 19,46 गुड़ा कर लें 9,9,54,5,9,7,63 63 और 5 68 तो यहाँ पे कितना आजाएगा दोस्तों आपका 684 तो अब दोस्तों इससे कितना कम है इससे कितना कम है दोस्तों 316 कम है कितना कम है 316 कितने पे 1000 पे गुड़ा करेंगे 100 का तो 2,0 से 2,0 काड़ देंगे 1,0 बचा है दोस्तों तो कितना हो जाएगा एक अंक बाद पॉंट लगा देंगे तो 31,6 इस कुष्चन का राइट आंसर है ठीके दोस्तों कौन सा आंसर है इस कुष्चन का 31,6 ओप्षन नम्मर C इस कुष्चन का राइट आंसर ठीके दोस्तों चलो चलते हैं अगले कुष्चन की तरफ अगला कुष्चन क्या है अगला कुष्चन है दोस्तों एक कपड़ा बिक्रेता 33 मीटर कपड़ा बेचकर 11 मीटर कपड़े के बिक्री मूल के बरावर लाब प्राप्त कर रेता है तद ननसार उसका लाब कितना है अब इस कुश्चन को करने के लिए हमको क्या करना है वो देखते हैं तो दोस्तो इसमें लास्ट में देखेंगे इसमें क्या हो रहा है लाब हो रहा है अब इसमें लाब हो रहा है तो दोस्तो लाब होगा हमारा sp greater than होगा कि सीपी से ठीक है दोस्तों तो अब इसमें क्या करेंगे वो देखते हैं तो 33 कोश्टक कि एसपी माइनस सीपी बरावर 11 मीटर विक्क्री तो 11 ठीक है दोस्तों अब इसमें क्या होगा इसमें मल्टिप्लाई कर देंगे 33 sp माइनस 33 cp बरावर 11 sp अब 33 sp और 11 sp को इदर साथ लेकर आएंगे तो माइनस में हो जाएगा तो यहां पर बचेगा क्या 33 में से 11 जाएगे तो कितना बचेगा दूस्तों 22 sp और बरावर यहां कितना हो जाएगा 33 cp अब इसको 11 से काते हैं 11 दूनी 22 ग्यारती 33 तो दोस्तो sp कितना हो जाएगा sp सामने वाला 3 हो जाएगा और cp cp के सामने कितना 2 है तो cp और sp cp कितना हो जाएगा दूस्तों 2 हो गया और sp कितना हो जाएगा तुमारा 3 हो गया ठीक है तो अब इसमें कितना बढ़ रहा है कितना बढ़ रहा है एक बढ़ रहा है ठीक है दूस्तों कितने पर 2 पर गुणा करेंगे 100 का तो ये कितने बार कटी किया 50 बार कितने बार कटी किया दूस्तों 50 बार तो इसका आंसर क्या हो गया 50% option number c इस question का right answer है ठीक है दूस्तों अब चलते है आगले question की तरफ आगला question क्या है वो देखते हैं आगला question है दोस्तों एक दुकांदार एक दुकांदार एक बस्तो 15% लाव पर बेचता है अगर उसने उसे 18 अधिक में बेचा होता तो लाव 18% हो जाता तद नुसार उस बस्तू का लागत मूल कितना है अब दोस्तो इसमें क्या दे रखा है इसमें कहा है 15% लाव और 18% लाव जब दोस्तो लाव लाव की बात की जाए हानी हानी की बात की जाए तो हम वहाँ पे क्या करेंगे गठाएंगे कब घठाएंगे जब अधिक या कम की बात की जाए तफ ठीक है दोस्तों तो यहाँ पे लाव लाव की बात की जाए यह तो घठाएंगे हाने हाने की बात की जाए तो घठाएंगे अगर लाव हाने की बात की जाए तो वहाँ पे जोड़ेंगे ठीक है अब यहां पर क्या होगा दोस्तों तो यहां पर लाब-लाब की बात की गई है तो 18-15 तो कितना बचा तुमारा 3 बचा कितना 3% तो 3% बरावर कितने के दोस्तों 18 के तो 3 चिक 18 तो 1% की बेलू कितने आगी दोस्तों 100 तो % की दो 0 लगा देंगे तो कितना होगे दोस्तों 600 तो इस कुष्ण का आंसर क्या होगे दोस्तों 600 ओप्सन नम्मर C इस कुष्ण का राइट आंसर तो देखते हैं अगला कुष्ण अगला कुष्ण क्या है दोस्तों वो देखते हैं आगला कुस्सन है दोस्तों आपका चक्रवती व्याज का यदि कोई धर्रासी बारसिक चक्रवती व्याज के आधार पर तीन वर्स का चक्रवती व्याज जोड़ कर तीन सही तीन वट्टे आठ गुनी हो जाए तो ब्याज की बारसिक दर कितनी है तो दोस्तो हमको दर बताने है तो दर बताने के लिए हम क्या करेंगे तो वो देखते हैं आठ ती चौविस चौविस और तीन दोस्तो कितना हो गया चौविस और तीन हो गया 27 अब यहाँ पे कितना है आठ तो आठ से कितना हो रहा दोस्तो 27 आठ किसका की हुए दोस्तों, दो का की हुए, सत्ता किसका की हुए दोस्तों, तीन का की हुए, तो अब यहाँ पे क्या हुआ है, दो से तीन हुआ है, तो कितना बढ़ा है, एक, कितने पे दोस्तों, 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 गुडा करेंगे कितने का, सो का, तो दो, पांच, ठ अपसन नुम्मर वीस कुशन का राइट आंसर ठीक है दोस्तों अब देखते हैं अगला कुशन अगर आपको चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करनी हो तो कमेंट में कमेंट करके बताएं अगर किसी भी टॉपिक में किसी भी चैप्टर में कोई भी परिशा नहीं हो तो आप कम ए और वी मिलकर किसी कारल को 6 दिन में करते हैं यह अकेला उस कारल को दोस्तों 9 दिन में करता है तो दोस्तों हम इन दोनों का क्या करेंगे पहले LCM निकालेंगे तो 6 और 9 का LCM कितना हो गया दोस्तों बो देखना है 6 और 9 का LCM तो 6 और 9 का LCM हो गया हमारा 18 तो 18 अब LCM हो ग बाड जाएगा दोस्तो तीन बार नौका भाग देंगा टेम डॉणर में कितनी बाड जाएगा दो बार तो एका मास वारा कितना हो गया दो हो गया तो अब तीन में से दो घठाएगा तो result का मान हमको पता चल गया कितना होगे दोस्तों एक हो गया टोटल काम कितना है दोस्तों हमारा अठारा है ठीक है बी का मान कितना एक है तो बी का मान निकाल बी का एक है तो एक का डिवाड कर देंगे तो कितना हो जाएगा अठारा ठीक है दोस्तों तो भी अकीला उस काम को आण्सर हो गया है। आफरा उप्सन नमबरे। ठीक है दूस्तू अब चलते हैं आगले कुश्ण की तरफ, आगला कुश्ण क्या है वह देखते हैं। अगला कुश्ण है दोस्तू, एक स्कूल मैं teraz 1ла 1 はい एक इसकूल में कितने चाथर हैं दोस्तु चोदेसो अब 14uana हैं दोस्तु ठीक है 25% चस्मा दोस्तु 4406 है 25% की फ्रक्षण वैलू कितनी होती दोस्तु एकप्ठेच चार से अगर हम इसको काटेंगे तो कितना हो चात ते बारा चार पाएं तेस तीन सो पचास अब तीन सो पचास मेंसे इनों ने क्या उला है चस्मा लगाने वाले दो बटे साथ लड़के है तो दोस्तों दो बटे साथ निखाल दो इसका तो साथ पाँच पैंटीस पाँच दूनी दस मतलब लड़के कितने दोस्तों सो लड़के हैं सो कौन हैं बोई हैं तो दोस्तों 350 में से 100 घठा दो तो गल्स कितनी बच्ची दोस्तों गल्स बच्ची आपकी 250 ठीके दोस्तों तो इस कुस्षन का अंसर हो जाएगा आपका option नम्मर A ठीके अब चलते हैं अगले कुस्षन की तरफ अगला कुस्षन क्या है दोस्तों वो देखती है अगला कुस्षन है दोस्तों आपका एक आदमी धारा की प्रतिकूल दिसा में एक आदमी धारा की प्रतिकूल दिसा में 12 किलोमीटर पर हावर्स और अनकूल दिसा में 18 km पर हावर्स की गती से नौका चला सकता है इस तिर जल में उसकी नौका की गती कितनी होगी ठीक है दोस्तो तो इसमें कुछ नहीं है दोस्तो इन दोनों को एड कीजिए दोका डिवैड कीजिए आंसर हो जाएगा तो इसमें क्या है दोस्तो 12 फिलस 18 बट्टे 2 तो 12 अठारा कितना होगा किलोमेटर पर हावर्स में और आंसर भी किलोमेटर पर हावर्स में तो कितना होगा दोस्तो 30 बट्टे 2 बरावर कितना होगा 15 किलोमेटर पर हावर्स ठीक है दोस्तो 15 किलो मेटर पर आवर्स इस कुस्षन का आंसर हो जाएगा option नमबर A ठीक है अब देखते हैं अगला कुस्षन तो अगला कुस्षन क्या है वो देखते हैं अगला कुस्षन है दोस्तो average का कुस्षन है 50 लड़कों की एक कच्छा में 30 लड़कों का ओसत लंबाई 30 लड़कों की ओसत लंबाई कितनी है दोस्तो 160 सेंटी मीटर है यदि सेस लड़कों की ओसत लंबाई 165 सेंटी मीटर है तो पूरी कच्छा की ओसत लंबाई कितनी होगी तो अब इसमें देखना है दोस्तो इसमें क्या है पचास लड़कों की ओसत लंबाई हमको पता नहीं है आगे इन्होंने कहा है तीस लड़कों की ओसत लंबाई तो दोस्तो हमको तीस लड़कों की ओसत लंबाई पता है वो कितनी है वो देखना है तीस लड़कों की ओसत लंबाई कितनी है दोस्तो एक सो साट बांकी के कितने लड़के बचे बांकी के कितने लड़के बचे दोस्तो बांकी के बचे 50 में से 30 के 20 तो 20 बचे अब 20 की कितनी है दोस्तो 165 ठीक है कितनी है 165 तो 20 का गुड़ा करेंगे 165 में 30 का गुड़ा दोस्तो 160 में तो 168 तो यहाँ पे कितना होगा दोस्तो 4800 पिलस और यहाँ पे कितना होगा 165 दूनी कितना होता है 330 तो 10 लगा देंगे ठीके दोस्तो तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 300 अब इनको हम add करेंगे तो दोस्तो इनको add करेंगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा देखो 20 तो 20 है 8 9 10 11 की एक हासिल एक 4 और 3 7 और एक कितना हो जाएगा आपका 8 तो यहाँ पे कितना आगा दोस्तों 800 आगया अब यहाँ पे क्या करना है दोस्तों हमको total कितना 50 लड़के हैं तो 50 का डिवाड करतेंगे तो इनका एवरेज लंबाई निकलाएगे ठीके दोस्तों पांच से 0 से 0 काटतेंगे तो अब यहाँ पे कितना बच्चे का भूख देखते हैं ठीक है अगला कुस्सन है दोस्तों यदे किसी बस्तू का और यदी किसी बस्तू का बेक्री मूल है बिक्री मूल को ही अंकित मूल बोलते हैं तो से 201-2 परसेंट ठ्चूट हो तो उसका अंकित मूल ग्यांत किजिए ठीक है दोस्तों क्या निकालना है उसका अंकित मूल ग्यात किजिए अब देखो यहां पे देखना है 9,2,5,0 अब यहां पे क्या करना है दोस्तों सादूनी चोदर एक 15 15 15 बट्टे दू कितना होगे दोस्तों 15 बट्टे दू साड़े साथ 7.5 7.5 हम 100 मैं से गठाएंगे तो कितना बचेगा दोस्तों 92.5 कितना बचेगा 92.5 तो 100 बट्टे कितना कर लेंगे 92.5 ठीक है तो पॉइंट अठाएंगे एक 0 उपर बढ़ा लेंगे ठीक है दोस्तों तो 925 से 925 काड़ देंगे तो एक पर कितना हो जाएंगे दोस्तों 4 0 हो जाएंगे ठीक है तो इस कुस्षन का आंसर हो जाएगा option नमर सी तो चलते हैं अगले कुस्षन की तरह है और वो कुस्षन आपका आज का last कुस्षन होगा ऐसे ही कुश्ण देखने के लिए आप कमेंट में कमेंट करके बताएं तो हम कल और इस ऐसे कुश्ण लेकर आएंगे अब देखते हैं इस लास्ट कुश्ण को कोई धन रासी ए और व के बीच का अनपात पांच अनपात छे के अनपात में बितरित की जाती है यदि भी को तीन सो साथ भी को तो दोस्तो यहां पे क्या दे रखा है एक की वैलू कितनी है पांच भी की कितनी है छे तो दोस्तो छे का मान कितना दे रखा है तीन सो साथ दे रखा है तो छे से इसको काटेंगे तो कितनी बार कटी है दोस्तो साथ बार अब यहाँ पे पूछा क्या है मिले तो धर्रासी क्या थी तो दोस्तो टोटल धर्रासी पूछी है तो इन दोनों का जोड़ेंगे तो कितना होगे 6,5,11 तो इसमें दोस्तो 11 का मल्टिपलाई कर देंगे तो 11,66 तो यहाँ पे कितना होगे दो 6,60 तो इस कोशन का आंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर A इस कोशन का राइट आंसर है ठीके दोस्तो चरूँ मिलते हैं अब अगली वीडियो में ठीके दोस्तो